नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel online panchayat में। आप सभी को पता ही है मेरे YouTube channel online panchayat और आप अधिक से अधिक सब्सक्राइब करें जिससे आपको मेरे प्रत्येक नए वीडियो और प्रत्येक नए अपडेट की जानकारी प्राप्त होती रहे। जी हाँ दोस्तों, पंचायत सचिव महोदय को जो है सातवें वेतनमान का लाभ प्रदान कर दिया गया है। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आपने कल लाइव कार्यक्रम जो मैंने दिखाया online panchayat मेरे youtube चैनल पर, हम सब सचिवों का एक तो उत्साह देखते बन रहा था और सबसे बड़ी बात दोस्तों कि इतनी बड़ी संख्या में इकट्ठे हुए सचिव लोग, उन सभी सचिव लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। क्योंकि दोस्तों मैंने कल ही देखा कि इतनी बड़ी संख्या में कार सभी कोई ट्रेन से, कोई बस से, सब तरीके से आ रहे थे, तो बहुत ही बड़ी संख्या में भीड़ थी। पांडाल में भी जो महासम्मेलन हो रहा था हमारा पंचायत सचिवों को, वहाँ भी बहुत खचाखच भीड़ थी। तो उन सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद जो दूर दूर से प्रत्येक ज़िले से आए थे, उन सभी को बहुत बहुत धन्यवाद और शुभकामनाएँ। क्योंकि हमें सातों वेतनमान का लाभ प्राप्त हो चुका है और भी बहुत सारी चीज़ें हुई हैं जो मैं आज के वीडियो में बताऊंगा। तो दोस्तों, और जल्द ही आदेश भी होने वाले हैं। जैसे कि आपको पता है तुरंत घोषणाएं होती हैं, सौगातें मिलती हैं और हमें तुरंत भी आदेश प्राप्त हो रहा है, तो तुरंत आदेश भी होगा। तो दोस्तों कल क्या जो पूरा कार्यक्रम हुआ आपने लाइव तो देखा ही है मेरे साथ, और देख सकते हैं आप, क्योंकि मेरा वीडियो पोस्ट भी है जो लाइव वाला, तो आप उसमें और अच्छे ध्यान से देख सकते हैं लाइव माननीय मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान जी को जो उन्होंने हमें महत्वपूर्ण सौगातें दी। तो दोस्तों उसका संक्षेप में आज मैं आज के वीडियो में बता देता हूं, तो आप देखिए और बिल्कुल एक एक पॉइंट वाइज बताऊंगा, तो पूरा देखिए और बने रहिए दोस्तों। मैं आपको आदेश भी जल्दी जल्दी बताने वाला हूं और सातवें वेतनमान की गणना किस तरह से होगी वो भी बताऊंगा। तो चलिए आज का वीडियो पूरा स्टेप बाय स्टेप ध्यान से देखेगा।
तो ठीक है दोस्तों, जो भी आपने कल पूरा लाइव प्रोग्राम चूँकि देखा ही है मेरा, मैंने पूरा लाइव दिखाया ही आपको, तो आज उसका जो संक्षेप में हम देख लेते हैं पूरा। तो मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान जी की पंचायत सचिवों को महत्वपूर्ण सौगातें, ठीक है, मध्य प्रदेश शासन। पहला ऑप्शन ये है कि ये सुनिश्चित करेंगे कि एक तारीख को आपका वेतन आपको मिल जाए, ठीक है। पंचायत सचिवों को सातवें वेतनमान का लाभ तत्काल प्रभाव से दिया जाएगा। ये बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है दोस्तों कि जो है पंचायत सचिवों को सातवें वेतनमान का लाभ तत्काल प्रभाव से दिया जाएगा। मतलब अब कुछ ही दिन में आदेश हमें प्राप्त हो जाएंगे। जैसा कि आपको पता है सभी आदेश अभी तुरंत प्राप्त हो रहे हैं, तो हमें जल्दी से जल्दी जो है आदेश प्राप्त हो जाएंगे, कैबिनेट में भी रखा जाएगा और तुरंत आदेश हमें प्राप्त हो जाएंगे। तो सातवें वेतनमान का लाभ जो है तत्काल प्रभाव से दिया जाएगा। तो बहुत ही खुशखबरी की बात है दोस्तों। इसकी गणना किस तरह से होगी वो भी मैं आपको बता दूंगा। पंचायत सचिवों को समयमान वेतनमान भी दिया जाएगा। ये भी बहुत अच्छा है दोस्तों। जैसे नियमित कर्मचारी हुए, टीचर्स हुए या और अधिकारी कर्मचारीगण हुए, तो उनको जो समयमान वेतन दिया जाता है वो पंचायत सचिवों को भी अब दिया जाएगा। इसके बारे में हम डिटेल में बाद में बात करेंगे। तो समयमान वेतनमान का भी लाभ प्रदान कर दिया गया है। पंचायत सचिव की असमय मृत्यु पर आश्रितों को अनुकंपा नियुक्ति दी जाएगी। तो दोस्तों अनुकंपा नियुक्ति दी जाएगी पंचायत सचिव की असमय मृत्यु पर आश्रितों को। तो दोस्तों इसकी जो है कल जैसे हमने देखा कि इसकी प्रक्रिया को और सरल कर दिया जाएगा कि तुरंत जल्दी जल्दी जो है अनुकंपा नियुक्ति मिल सके आश्रितों को, ठीक है। तो ये भी बहुत अच्छा पॉइंट है। सेवानिवृत्ति होने पर एक मुश्त तीन लाख रुपए की राशि मिलेगी। जैसे ही रिटायरमेंट आएगा, रिटायरमेंट होंगे तो एक मुश्त, अभी तक कुछ भी नहीं थे, रिटायरमेंट होते थे खाली हाथ जाते थे, अब जो है रिटायरमेंट जैसे ही होंगे तो एक मुश्त तीन लाख रुपए की राशि पंचायत सचिव महोदय को मिलेगी, ठीक है। तो पीसीओ के पदों पर नियुक्ति के समय 50 प्रतिशत आरक्षण grampanchayat सचिवों को मिलेगा। तो ये बहुत महत्वपूर्ण बात है दोस्तों। जैसा कि आप देख रहे होंगे धीरे धीरे पुराने पीसीओ अधिकारीगण हमारे जो हैं वो रिटायर भी हो रहे हैं, तो अब पदों की जो है रिक्रूटमेंट है, नियुक्ति होंगी, क्योंकि उनकी अब जो है वैकेंसी निकलेंगी। तो उसमें क्या होगा दोस्तों, 50 प्रतिशत आरक्षण जो रहेगा वो सबसे पहले grampanchayat सचिवों से बढ़ाया जाएगा, ठीक है। तो बहुत ही अच्छी बात दोस्तों ये। रुपए पाँच लाख का दुर्घटना और स्वास्थ्य बीमा भी मिलेगा। तो पाँच लाख का दुर्घटना और स्वास्थ्य बीमा ये बहुत अच्छा है दोस्तों। यदि हमारी हम चूँकि अब नौकरी में रहते हैं, कुछ स्वास्थ्य खराब हुआ या कुछ दुर्घटना हुई तो पाँच लाख का बीमा भी हमारे साथ रहेगा हमेशा, ठीक है। तो पाँच लाख का दुर्घटना और स्वास्थ्य बीमा मिलेगा। और ये महत्वपूर्ण पॉइंट दोस्तों ध्यान दीजिएगा, नियमित कर्मचारी के समान पंचायत सचिवों को सभी सुविधाएं देने की प्रक्रिया प्रारंभ की जाएगी। मतलब दोस्तों ये पॉइंट जो है बहुत ही महत्वपूर्ण है, गहन अध्ययन वाला है कि नियमित कर्मचारी के समान पंचायत सचिवों को भी सभी सुविधाएं देने की प्रक्रिया प्रारंभ की जाएगी। तो इसके भी जल्दी जल्दी आदेश आएंगे। तो ये सब जो है पंचायत सचिव सम्मेलन में माननीय मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान जी ने कहा, महत्वपूर्ण सौगातें दी। अब इन्हीं के जल्दी जल्दी दोस्तों आदेश आने वाले हैं, जैसे ही आदेश आते हैं वैसे ही मैं आपको वीडियो बनाकर बता दूंगा। तो दोस्तों आप सभी को, हम सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं, बधाई कि हमें इतनी अच्छी अच्छी जो है सौगातें मिली। सात वेतनमान का लाभ लाभ हुआ, एक तारीख को वेतन मिलने का हुआ, समयमान वेतनमान मिलने का हुआ, अनुकंपा नियुक्ति एक मुश्त तीन लाख रुपए की राशि रिटायरमेंट पर, पचास प्रतिशत आरक्षण पीसीओ के पद पर, पाँच लाख का दुर्घटना और स्वास्थ्य बीमा और नियमित कर्मचारी के समान सुविधाएं, ठीक है। तो बहुत ही अच्छी चीज़ें हुई हैं दोस्तों, तो सभी को बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं। और जैसे ही आदेश आता है दोस्तों, मैं आदेश भी आप पर भी, आदेश पर भी वीडियो बनाकर बता दूंगा और पूरी गणना भी करके किस तरह से सातवें वेतनमान के अंतर्गत हमें जो है सैलरी मिलेगी उस पर भी हम बात कर लेंगे। दोस्तों इन सब के लिए आप मेरे साथ बने जरूरी है, आपको पता ही है मेरी YouTube channel online panchayat और आप अधिक से अधिक सब्सक्राइब करें जिससे आपको मेरे प्रत्येक नए वीडियो और प्रत्येक नए अपडेट की जानकारी प्राप्त होती रहे। और दोस्तों यदि आप कंट्रीब्यूशन करना चाहते हैं तो सुपर थैंक्स या ज्वाइन बटन के जरिए यूपीआई के माध्यम से कर सकते हैं। तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।